नमु रियंताणं, नमु सद्धाणं, नमु आयरियाणं, नमु वजायाणं, नमु लोवे सवसाहुणं एसु पंच नमु कारू, सव पाव पनासनौ, मंगलाणंच सवेसं, पढमं हवे मंगल। शाशिनपती, श्रमन भगवान महाविर सवामец नी मा भाव पुर्वग वंदन, असी मसी मुपकारी, राश्रवचन्परम् गुुरुदेव नाचरणु मा भाव पुर्वग वंदन, तससर्व उपकारियों नी मा भाव पुर्वग वंदन इंसाइग लोपीडिया एवरी डे हम कुछ ना कुछ ना ये वर्द सिख रहे हैं और ये वर्द सीखते सीखते कई बार किसी के मन में ऐसा विचार भी आ सकता है कि जितने वर्द ज्यादा हम सीख रहे हैं उससे हमारा वुक्याब बढ़ रहा है उससे हमारी information बढ़ रही है लेकिन क्या information बढ़ने से हमारे आचरण में कोई effect आएगा क्या information बढ़ने से हमारा आचरण शुद्ध हो सकता है तम इतिहास के एक पात्र को याद करना जाएगा और वो पात्र है रोहिन या चोर वो जब पसार हो रहे थे अपने मार्क से तब उन्होंने भगवान के पास थे जो तीन sentences सुने थे वो sentences practical life application के कोई sentences नहीं थे उसमें भगवान ने ऐसा नहीं बोला था कि आप गुसा नहीं करोगे तो आपका आत्मकल्यान होगा आत्मकल्यान करने के लिए आपको ये करना चाहिए ऐसा भगवान नहीं फरमाया था भगवान तब देव लोग के देवों का वरणन कर रहे थे एक information दे रहे थे लेकिन भगवान के शब्द की वो information भी उनके जीवन में उनका life saviour बन गया death होते होते उनको सजा होते होते वो बच गय उनकी life के saviour बने वो तीन informative sentences इसलिए हमें द्रड श्रद्धा के साथ पूरी श्रद्धा के साथ इस information को भगवान ने technical जो जो शब्द बोले है उन सभी शब्दों को हमें सीखना है इस श्रद्धा के साथ कि एक दिन ये शब्द भी हमारे life saviour बन सकते हैं और इसी में जब हमारी सीरीज चल रही है a, b, c, d, d word, d alphabet हमारा जब चल रहा है और तब हम आज d alphabet से related कुछ word सीखेंगे एक word है जिससे आज हम सीखने वाले हैं वो है दिशा परिमान एक word है दिशा परिमान जिसको हम कह सकते हैं दिख प्रतिगना याने दिशा परिमान दिख प्रतिगना ये word आपने कहां पर सुना है इसके पहले ये word कब सुना है प्रतिगन में चट्थू वरत इटले दिशा परिमान वरत सिक्स्त वरत याने दिशा परिमान वरत परिमान याने के लिमिटेशन्स स्वयम को लिमिटेड करना उसको परिमित होना कहते है परिमान याने एक बाउन्डरी याने जब भी कोई भाविक अपना आत्म कल्यान करने की इच्छा रखता है सबसे पहले वो अपनी एक बाउन्डरी ड्रॉ करता है जैसे कोई भी कंस्ट्रक्शन चालू हो वो कंस्ट्रक्शन चालू होने से पहले क्या होता है कोई भी साइट पे कंस्ट्रक्शन चालू हो वो कंस्ट्रक्शन चालू होने से पहले वो जो प्लॉट है उसको बाउन्डरी दी जाती है वो प्लॉट को कंपाउंड वॉल दी जाती है जिससे की हमारा जितना एरिया है वो परिमत हो जाए वो सेफ और सिक्यूर हो जाए वैसे ही श्रावक सबसे पहले परिमान करता है यानि लिमिटेशन्स करता है और उस लिमिटेशन्स में सिक्स्त वरत यानि के दिशा परिमान लोक चौदा रज्जू का है और इस चौदा रज्जू के लोक में से श्रावक खुद को परिमित करता है कि इतने इतने किलोमेटर्स तक इतनी इतनी कंट्रीज तक ही मैं अपनी बाउंडरी रखूंगा उसके बाहर मुझे जाना नहीं है यह दिशा परिमान में हम अपनी बाउंडरी आप लोग अपनी बाउंडरी ज्यादा भी रख सकते हो जैसे कि अमेरिका के आगे मुझे कभी ट्रावल नहीं करना है एशिया के बाहर मुझे कभी ट्रावल नहीं करना है लेकिन इससे होता क्या है दिशा परिमान क्यों करनी चाहिए भगवान ने कहा है इसके पहले हमारे अनंत भव हो चुके है और वो अनंत भव में हमने बहुत सारे विवार किये है मानो कि इसके पहले थोड़े भव पहले आपका एक भव ऐसा था जब आपका जन्म अमेरिका में हुआ था और उस जन्म में आप एक बैंक चला दे थे आपकी खुद की एक बैंक थी और वो बिसन्स में आप बैंक होलर थे यानि आपके पास में बहुत सारी FD बहुत सारे पैसे थे जो आपके पास में डिपॉसिट थे और उस पैसे आप बहुत सारी कंपनीज को देते थे आज अलोन आपकी वहाँ पर डेट हो गए लेकिन डेट के समय आपने अपना जितना भी विवहार था उसका वाइंड अप नहीं किया यानि आपने उसको वो सिरामी नहीं बोला है आपके उस भव के बात में आज तक में पचास भव और हो गए लेकिन आज भी वहाँ पर अगर वो बैंक चल रही है मानों के आपके दो ही भव हुए और दो भव आपके छोटे छोटे हुए और वो बैंक अभी भी चल रही है तो वो बैंक जितने भी पैसे फिशिंग कंपनी को देती है और जितने पंचेंद्रिय जीव आज भी वहाँ पर मृत्यू पा रहे है उन सभी पंचेंद्रिय जीवों की मृत्यू का पाप हमें यहाँ पे इस भव में अभी प्रतिकमन का ये पार्ट सुनते सुनते भी लगते है दिशा परिमान करने से क्या होगा दिशा परिमान करने से 10,000 किलोमेटर की अगर आपने दिशा परिमित की है उसके बाहर का जितना शेत्र है जहाँ पर आपने इस भव के पहले अनंत भवों में आपने जन्म लिया था तब प्रभू का धर्म नहीं मिला था इसलिए मृत्यू के समय आपने उस सभी व्यवहारों को वो सीरामी नहीं बोला था लेकिन आपने एक बार दिशा परिमित कर दी तो वो शेत्र के बाहर के शेत्र में आपकी रावी के हसाब से जुड़े हुए जो भी कर्म है वो गर्म आपको लगना बंद हो जाएंगे कितनी बार बोला है प्रतिकमन का ये छटा नूरत बहुत सारी बार हर समवत सरी में आठ दिन या एक दिन तो कंपल सरी बोला है लेकिन कभी ये सोचा है कि दिशा को परिमित करने से क्या होता है जब जब हमारी दिशा परिमित हो जाती है तो उतने एरिया के बाहर अनंत भव तक हमने जितने भी व्यापार किये थे हमने जितना भी पाप किया था वो पाप की जो चेन अब प्रशन ये आता है कि उस भव में जो किया था, वो भव तो मुझे आज याद नहीं है तो उस भव में जो पाप किया था, उसको अगर मैंने वो सिरामी नहीं बोला है तो वो पाप की चेन कंटीनियू क्यों हो रही है इसको एक छोटे से एकजैंपल से समझते हैं मानों कि आप अमेरिका रहते हो, सोनल दीदी आप त्या रहो छो, अने त्या थी आप इंडिया आवो, आप इंडिया आवो छो, अने इंडिया आवीने आप गुरुदेफ न साने ध्यमा एक महीना माते रहो छो. इएक महिना मां आपे त्याथी निकरदा टाइम है आपनू जे घर छे त्यानी में स्विच ओफ करवानी आपना ती भुलाई गई ज़े एटले आपना घर मां रेफरिजुरेटर चाले छे आपना घर मां बीजी एवी घणी बदी वस्तू छे जे इलेक्टरिसेटी ती चाली अवे एक महिना माटे आप अईया राया एक महिना मां होई सके के गुरुदेवना सानिध्यमा आप एक पणवारी घर न याद ना करो तो पण इलेक्टरिसेटी नो बिल आवे के न आवे सेम वे अत्यारे आपनने एभव याद नथी पण त्यानी में स्विच ओफ नथी करने करिया एनो मतलब आजे अईया बेठा छे ध्यान कावसक के सामाईक पण करिये छे तो पण त्या बिल चर्षे के नहीं चर्षे बिल चर्षे दिशा परिमान इटले दिशाओं नकी करवी के अटला लिमिट पछी आना थी आगड़ हूं नहीं जाओ तमारी एज सिक्स्टी यर्ज नी होए सिक्स्टी यर्ज नी एज होए आने खबर होए के हवे जीवन मां पाच्छ साथ दस वरस्ती वधार तो हसे नहीं तो दिशा परिमान करवू जोए के ना करवू जोए हवे आना थी आगड़ वध हिए तो चट्था वरत पची आप बोलो 10 मूरत सूचे 10 मूरत देशा वगास्तिक वरत दिशा नो परिमान अने देशा वगास्तिक वरत मां डिफरेंस दिशा परिमान इटले के पोता नी लाइफ टाइम मांटे नी दिशाओ नक्की करवे के हूँ मारी लाइफ मां एशिया नी बाहर तो नहीं अज जा पच्छी भले जेपन सिच्वेशन आवे देशा वगासिक वरत इटले रोज सुबह उठकर इस दिन की अहो रात्र याने एक दिन और एक रात that is 24 आर्स की अपनी दिशा को परिमित करना तमें एशिया नी छूट राखी छे कि हूँ एशिया थी बाहर आखी लाइफ मां नहीं जाओ पन आजना दिवसे एशिया खुँ फरवाना छो नथी फरवाना तो इना थी आगण वधी ने आपड़ा पाप कई रिते ओचा थाई सके तेना माटे देशा वगासिक एटले दिशा अने अवकाश एटले आजना दिशे तमें सुब बोलो दिन थकी प्रभात थकी प्रारमधी ने पुर्वादिक छो दिशा चेटली भूमी का मोकडी राखी छे ते उप्रान सैच्छाए कायाए जयने पाच आश्रव सेवाना पच खान एटले शो एटले पुर्वाधिक एटले पिल्ला में छो दिशा जेटली मोकडी राखी हती एट छो दिशा माथी आजे तेना उप्रांत मां हुँ दिशा ने परिमित करूँछ हवे आना थी सूत है आजना दिव से आपे एवु नकी करियो के हुँ पांच किलो मिटर थी वधारे आगर नहीं जनके आपने खबरत छे पांच किलो मिटर थी वधारे आजे मारे के जवानू न थी अने मानो के आप प्रियो छो मुंबई मा आपनो एक फ्लाट छे अमदावाद मा आपनो बिजो बंगलो छे राजकोट मा हवे जितला बंगलो जितली प्रोपटी जितली साइट्स आपनी निश्रा मा छे एटले आप तेना मालिक छो ए साइट मा मानो के आपनो एक बंगलो अमदावाद मा छे ए बंगलो मा आजे एवो बन्यो के आपे त्या कोई टेप लगावे आदे अनि टेप ना गम मा एक छिपकली फसाए गए अनि ए छिपकली नू मृत्यू थाए गए इटले कि ए पंचेंद्रिय जीवनी हिंसा थे अनि आप अत्यारे रियोचो मुंबई मा तो ए अमदावाद ना घर मा जो छिपकली मरे तो एनू पाप आपने लागे के ना लागे अनि जो एमा देशाव गासिक व्रत आजे करियू होए आजे सवारे उठी ने के पाँच किलोमिटर सुधीज आजनी मारी दिशा मर्यादा छे पाँच किलोमिटर पच्छी ना मारे पाँच आश्रव ना पच्खांच मारे पुछू हतू पाँच आश्रव इटले सू लाइव मा धी कोई आँचिर आपी सकसे पाँच आश्रव कोई आश्रव ना मारी ना पच्छू है तुमनों विश ओपन करें आश्रव और आश्रन पाँच आश्रव siitä आश्रमां दाश्र आश्रमनात Crash पांच आश्रव आप बद्धाने खबर छे पांच आश्रव ना मारे पच्छान ए दिशा थी बाहार लिवाज। अटले आ दिशा जे मारी छे ए दिशा थी बाहार जे काई पन सावध्य योग थाए छे। इस सावध्य योग नी मारे प्रतिक ना करवी जे। परिम गुरुदेव अमने घणिवाज यारे पोता ना वेराग्य काड़ ना बारा मा केता हुआ ना त्यारे अमने कहें के तेवो तेम ना वेराग्य काड़ मा टाइल्स नी दिशा नकी करता। के आजना दिवस मां के अटला कला कुमाटे हुँ दस स्टाइल्स दी बाहरे नहीं जाओ। इटले के दस स्टाइल्स मां जटली हिंसा थाए ने बस इनोच पाप मने लागे। दस स्टाइल्स नी बाहर मानों के आ रूम मां बीजी कोई हिंसा थाई रही छे। थाए पाप थी हुँमारा आत्मा ने वो सिराओ छे। इटले आजे आपडे बे शब्द सीखेया सु दिशा परिमाण अने देशावगासिक दिशा परिमाण इटले चीवन परियंत पोता नी दिशाओनी개를िमिटेशन्स करवी अने ते लिमिटेशन करवा थी आपडे अनंतकार्णी रावी थी बची सकेँ अने बीजू वर्ड आपड़े सीख्यों तेचे देशावगासिक एटले रोज सवारे उठीने मानों के आपे पांच किलोमेटर नो देशावगासिक वरातली तो पांच नहीं पंदर, वीस, पचीस के पचीस किलोमेटर थी आगड़ हूँ, आज ना दिवसमा नहीं जाओ, अने पचीस किलोमेटर ना बहारे जितला अपन सावध्या इटले के पापकारी करिया हो थाई, छिते ना हूँ पच्छान करूँ जाओ, पची तमें आमेजॉन पर ओनलाइन शॉपिंग करी सको के ना करी सको, ओनलाइन शॉपिंग पची थाई के ना थाई, कीम, कीम के एमा तमारे तमारी लिमिट ना बहार थी, तमारी जे लिमिट हती, इना बहार थी वस्तु ने ओडर करवानी जा, इटले बहु वस्तु वचारवा जेवी जा, की आपड़े सवारे उठिये, त्यारे सु आपणने विचार आवे, के आजे मारे अखा लोक मां जिटला पाप थाई छे, ए पाप थी बचवू छे, अने मारे मारी बाउंडरी ड्रौ करवी छे, जेने आ विचार आवे ने, भगवान एने अनुवरत धारी गहे छे, इटले तेने पोताना आतमाने आंश करिते व्रत थी पोशित करियो जे, एक वर्ड करियो, फोस्ट वर्ड, दिशा परीमान, आने सेकेंड वर्ड आपणे करियो, देशा वगासी, दरेक श्रावक नो एक नियम हो जोई, आजे सवारे उटी ने सवथी पहला, मारे मारी दिशाओ नक्की करवी छे, जे ना थी हू अनर्थ डंड ना पाप थी बची सकू, एटले के जे अनर्थ पापो थाई र्याज विजी वदी दिशामा ते ना थी बची सकू, अने त्रीजो शग्द, जे आजे आपड़े सीख सू, एचे दिक्षा कल्यानक, कल्यानक इटले सु जे शन मा कल्यान थतू होए ए शन ने कल्यानक कहँआज घणी मा दिवार आपने कल्यानक अशब्दने सामभड़ियो च परन आजे कल्यानक एशब्दने अपने डीटेल मा समझ मानों के कोई संसारी जीवनों जन्द मथाई चे के मृत्यू थाईचु, जन्म के मृत्यू, एनो जन्म के नू मृत्यू, ते स्वयम माटे कल्यानक होई के ना होई, अगर कोईनो जन्म थाईचे, के कोईनी मृत्यू थाईचे, ते ते ना स्वयम माटे कल्यानक होई के ना होई, कल्यानकारी होई के ना होई, होई पण शके, पन च्यारे तिर्थंकर जिवा श्रेष्ट आत्मानो जन्म थाय छे, के तेमनो निर्वान थाय छे, तेमना स्वयमना माटे तो कल्यानक छे, कल्याननु कारण छे, बन ते आखा जगत माटे पन कल्याननु कारण छे, अने माटे तेमना जीवनना जिटला जिटला प्रसंगों जे मेन मेन प्रसंगों तेने कल्यानक कह वाजन ज्यारे अब पांच कल्यानक थाई छ ते पांच कल्यानक समय मानों के प्रभूनी दिक्षा थाई छ त्यारे ते दिक्षा कल्यानक समय आख्षा लोकमा प्रकाश थाई छ एक्षण माटे आख्षा लोकमा प्रकाश थाई छ अन इनेक जीवों माटे जाती स्मरण अने सम्कितनों कारण बना आओ के विरतित है जाती स्मरण अने सम्कितनों कारण कई रितना बना की विरति बना मानों के तमें रातना समय तमारी टेरस पर बेठा हो ने तमेंगे तर्स पर बेठा हो ने अच्चानक अखु आकाश प्रकाशित थाई जै जिमके दिवस होए इरते अखु आकाश प्रकाशित थाई जै तो तमने प्रशना आवे क्या सू थाईू अकेम थाईू असू थाईू असे जिनाकार ने अच्छानक एक सेकेंड माटे प्रकाश आये वो उने प्रकाश वयोगियो यह वो भगवान नूं कल्यानक होए अने आखा जगत मां प्रकाश फैलाए त्यारे बद्धा जीवों ने पन आ प्रशना आवे सु अने केम आ सु अने केम प्रशन पर जेम जेम तेमनों चिंतन चालू थाए इतले सु अने केम नों जवाब गोता गोता तेमना अंदरनी फाइल्स ओ उपन थाई जाए के आवो प्रकाश में पहला पंजोयो जे बनी सके के कोई उत्तम पुरुष्णों जन्मत थाई अने आव विचार करता करता तेने जातीस मरण ग्रान थाए अने ते जुए के आना थी अनेक भवो पहला में तिर्थं करना दर्शन करिया हता ते विचार मा आत्र थी तेना अंदर मा सम्यक्त्व प्रगट थाई जाया आजे आपने जारे कल्यानक ए शब्दव उपर विचारी रहा जा त्यारे आपने तो डी पर जारे के आउसा ना त्यारे आपने कल्यानक नी इन डीटेल इनफिमेशन अने मर से आजे आपने दिक्षा कल्यानक करूँ जा भगवान ने के विरते खबर पड़े के हवे मारी दिक्षानों समय थाई गयो जाई भगवान ने अंदर थी सपूरणा थाई के एस पूरणा तो जन्मत ही जो जन्मत ही एस पूरणा वराग्य होई तो भगवान ने खबर के विरते पड़े के हवे मारी दिक्षा, मारे दिक्षा लेवानो समय आवी गए होच देवो आवे पाच्मा देवलोक ना पारलल मा नव लोकांतिक देव जे वो भगवानी दिक्षा नो समय थाए एटले ते नव लोकांतिक देवो प्रभूने विननती करवा आवे के हे प्रभू हवे समय थाई गए होचे तिर्थ नी स्थापना करवानो एटले ए देवो ने अंतरमा कई भाव होए? अंतरमा उल्हास होए? भगवानने केवा आवानो उल्हास होए? तेवो बनी शके पन ते लोकांतिक देवो नो जीत व्यभार छे बीजो वर्ड आवियो डाट इस जीत व्यभार जीत व्यभार इटले सो आपनने जे पद प्राप्त थायू होए? ते पदनी परंपराने जीत व्यभार केवाई छे मानों के कोई राजा ना घरे राजकुवर नो जन्म थायै तो एः राजकुवर नो जीत व्यभार छे के ए मोटो थसे ते राजा बन से औनि राजा बनी ने तेने प्रजानो पालन करवानो छे ए वी रतना! जे पण लोकांतिक देव तरीके जन्म लिये इनी ए पद नो परमपराच के जारेपन तिर्थं करनी दिक्षाने एक वरश बाकी होए किटलो समय बाकी होए? एक वरश बाकी होए त्यारे तेवो प्रभु ने आवी ने विननती कर के प्रभु हवे आप तिर्थ स्थापना कर प्रभुने विनंती करिया पछी सु थाए? केवी रते थाए? दिक्षा कल्यानक केवी रते उजवाए? अने केवी रते आ दिक्षा कल्यानक नी इन्फरमेशन आ दिक्षा कल्यानक नुगनान आपड़ा आत्मा माटे हितकारी छे अने ते आपड़ा आत्मा माती कर्मने कई रिते ओच्छा करी शके ते बधु आपड़े जान सो आउतिकार अउसर